हेलो प्यारे बच्चों डियर पेरेंट्स एंड टीचर्स आज की इस वीडियो में मैं आपसे कुछ इंपुडेंट बाते करूँगा और वीडियो के एंड में कुछ बैचिस को भी अनॉंस करूँगा जो हम 1 अप्रेल 2024 से स्टार्ट करने जा रहे हैं कुछ इस्टुडेंट्स ऐसे होते हैं जो पूरे साल स्टडी करते हैं और लेकिन फाइनल एक्जाम में जब वो जाते हैं तो उनके साथ प्रॉब्लम ये आती है कि क्लास के टाइम पे तो पूरे साल अच्छे से पढ़ाई कर लेते हैं लेकिन एक्जाम टाइम में जाने के ब पाता है ऐसा क्यों होता होगा पिछले कई सालों के experience से आपको एक बात बताता हूं कि अगर आप कोई student की copy उठाकर देखेंगे final exam की copy अगर आप उठाकर देखते हैं तो आपको एक चीज उसमें दिखाई देगी कि अगर उसके marks कहीं पर भी cut हो रहे हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ उसकी calculations में marks cut हो रहे हैं concept तो बच्चा बहुत अच्छे से समझ लेता है लेकिन जब final exam में जाकर questions को करके आता है तो वहाँ पर कहीं न कहीं basic basic सी mistakes होती है like minor mistake plus minus multiply divide LCM SCF तो यह छोटी-छोटी सी mistakes होती है यह mistakes शुरू हुई कहां से आपको वहां कि उसके बारे में सकुचना है कि यह origin कहां था यह plus minus की गलतिया होना start कहां से हुई start हुई होंगी वहां से जहां से इसने पढ़ना start किया होगा plus minus multiply divide को तो अगर हम basically देखें तो mathematics के जो operation है plus minus multiply divide यह छोटी class हमें start कर देते हैं second, third तक, fourth class तक बच्चा अच्छा division plus minus अच्छे से करने लगता है लेकिन अगर उसी time पर अगर यह सारी चीज़ें अच्छे से cover नहीं हो पाती है तो फिर बच्चा आगे struggle करता ही रहेगा चाहे वो 6, class वो 7, 8, 9, 10 और फिर 11, 12 की तो आप बात छोड़ी दीजिए तो मैं एक class 6, 7, 8 के लिए एक foundation course लेकर आ रहा हूं जिसमें हम लोग बात करेंगे सबसे ज़्यादा mathematics के basic operations को कैसे calculate करें plus minus multiply divide यह सारी चीज़े easy कैसे हो जाए बच्चे के लिए दूसरी चीज मैं यह भी देखता हूं कि बच्चे algebraic expressions में बहुत ज़्यादा गलतिया करते हैं कोई चीज इदर plus की है उदर जाएगी तो क्या होगा divide में है तो उदर जाने पर क्या होगा अगर हम उनको direct सिखा भी देते हैं कि यह plus है उदर जाकर equal के उदर लेकर जाओगे तो minus हो जाएगा यह सब चीज़ें सिखा भी देते हैं इसके बाद भी वो कही न कहीं गलतिया करता रहता है उसका region यह है कि अगर हमने उसको यह बता दिया कि यह plus है उदर जाएगा तो minus हो जाएगा लेकिन अगर हमने साथ में यह भी बता दिया कि यह plus जाकर उदर minus ही हो सकता है और कुछ हो ही नहीं सकता उसके पीछे कर लॉजिक क्या है, रीजन क्या है, तो वो साइद लाइफ में कभी उसको भूलेगा नहीं, तो अगर बच्चे का बेस हमारा 6, 7, 8 standard पर अच्छा बन जाता है, तो वो 9, 10th का foundation एक बन के तयार हो गया, फिर 9, 10th में वो struggle नहीं करेगा, और 9, 10th में अगर उसने अच्छे से foundation अपना और अच्छे तयार कर लिया, तो वो चाहिए JEE की तयारी कर रहा हो, या NEET की तयारी कर रहा हो, या किसी भी other stream में वो हो, तो उसको problem नहीं आने वाली हैं, main problem कहां आती है, हर साल इतने 12-13 लाख बच्चे JEE का exam दे रहे हैं, इतने सारे student NEET का exam दे रहे ह एक limited seats हैं, तो उन competition बहुत जादा है, तो इस बच्चे का selection कैसे होगा, जिसको plus minus में ही गड़बड कर रहा है, उसका selection कैसे होगा, तो उसका answer यह है कि अगर आप 9-10 में जाकर aware होते हो, कि अब इसको कुछ basic concept सिखा दिया जाए और फिर जाकर आगे बाद बने, तो कर सकता है बड़ थोड़ा सा struggle फिर भी उसको करना पड़ेगा, थोड़ा hard work जादा करना पड़ेगा, अगर 6-7-8 standard level पर ही अगर उसने ये कर लिया कि अपना basic concept clear कर लिये हैं, तो वहाँ पर उसे उतना hard work नहीं करना पड़ेगा, और उसकी chances बढ़ जाएंगे कि उसका एक अच्छा score ह कि तो अगर कोई बच्चा एसा है जिसने सिर्फ stream इस लिह ले ली है, कि किसी और ने भी ली है, PCM वो इसलिए उसने चूच कर लिया है कि किसी और ने लिया है, मेरे दोस्त ने लिया है, तो उनका selection तो वैसे वी नहीं होना है, ये तो पक्की बात है, लेकिन अगर कोई बच उसका selection के chance कैसे बढ़ सकते हैं, वो उसका तरीका एक ही है कि आप starting से, basic से, जब आप अपना एक building आप जैसे बनाते हो, वैसे आप base अगर अच्छा बना लोगे, तो उपर के top floors तक आप कितने भी top तक जा सकते हो, उसमें problem नहीं आएगी, क्योंकि हमने base अच्छा बना लिया ह तो class 6 level पर ही, मैं सभी parents से भी यही बोलूँगा, आपके आसपास भी अगर कहीं आप offline coaching ले रहे हो, आप कहीं online coaching ले रहे हो, तो class 6 standard पर आप एक best teacher दो उसको, जो उसको यह बता पाए कि कोई भी mathematics में या science में, अगर कोई भी phenomena science में हो रहा है, तो क्यों हो रहा है, उसके पी यह phenomena हमारे आसपास दो चल रहे हैं, वो क्यों हो रहे हैं, तो अगर क्यों पर बात हो जाएगी, तो बात बन जाएगी, और सभी बच्चे easily score कर पाएंगे, performance अच्छा होगा, score का कोई pressure भी बच्चे पर रहेगा नहीं, selection का भी कोई pressure रहेगा नहीं, अगर starting से ही उसका basic अच कर सकते हैं, वो सभी बच्चे जिनका basic बहुत ही कमजोर है, plus, minus, multiply, divide में भी आप even mistake करते हो, no problem, इस batch के अंदर जो हमारा basic foundation batch है, 6 to 8 के लिए, यहाँ पर mathematics में basic plus, minus, multiply, divide भी आपको सिखा दिया जाएगा, उसमें भी आपको problem नहीं आएगी, जिन बच्चों का पहले से काफी अच्छा है, वो अपना बहुत सारी कुश्चन की practice करके और ज्यादा strong कर पाएंगे उसको, okay, तो toppers batch class 6 to 10 के लिए start हो रहा है, first of April से, okay, कैसे join करना है, join करना बिल्कुल सिंपल है, आपको play store से जाकर GS classes app आप डाउनलोड करके, वहाँ से join कर सकते हैं, या जो courses हैं, उनके separate link आपको description में दिये हुए हैं, वहाँ से जाकर आप join कर सकते हैं, ठीक है, अच्छा, दूसरी बात कर लेता हूँ, timings की, तो class 6 to 8 का जो foundation batch है, उसका timing 6 p.m. to 7 p.m. है, ठीक है, 6 to 7 p.m. और इसके अंदर आपको basic mathematics और science की class हैं मिल जाएंगे, mathematics में हम लोग basic concept, यानि कि कोई जबी chapter होगा, उसके concept को पहले study कर लेंगे, और फिर उसके बाद NCRT exercise की practice कर लेंगे, इसके अलावा आपको हर एक batch के अंदर आपको बहुत सारे question MCQ form में और question की practice आपको separately मिल जाएगी, ओके, तो वहाँ से आप जब एक बार practice अच्छे से कर लेंगे, तो आपके पास NCRT से भी अच्छे level के question की practice हो चुकी होगी, ओके, तो math science का ये है, Monday, Tuesday, Wednesday इसमें math की class होगी, of course, Thursday, Friday, Saturday, फिर science की class होगी, इस batch के अंदर, और class अगर हम बात करें 9th की, तो इनकी timing है 5 p.m. to 6 p.m. ठीक है, ये है, इसमें भी आपको math science मिल जाएगा, और class 10th की अगर हम बात करें, त इनका जो timing है, वो है 4 p.m. to 5 p.m. ठीक है, तो ये सारे के सारे जो batch है, ये तीनो batch अगर हम देखें, तो इनमें आपको क्या-क्या मिलेगा, math and science आपका part cover हो जाएगा, ठीक है, और इसमें math and science, यानि की science के अंदर physics, chemistry and biology cover हो जाएगी, physics, chemistry वाला पार्ट मैं देखता हूँ, biology कोई दूसरे teacher कराते हैं, और अपकोर्स mathematics वाला part मैं ही देख रहा हूँ इसमें, तो बस ये जो batch है, इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा, बहुत जादा कुछ उमीद मत करो, basic concepts सारे मिलेंगे, NCRT के exercises सारी cover कर ली जाएगी, each and every question, और इसके अलावा, जो हमारे खुद के notes है उसमें से आप question practice करेंगे, तो आपको इपास NCRT से भी उपर के level के अच्छे question मिल जाएगे, जो कि आप जो other text book like RS Agrawal या RD Sarma level से भी अच्छा level या उसके equivalent होगा वो, तो इतनी practice आपकी sufficient हो जाएगी, ठीक है, तो ये batch आप join कर सकते हो, math and science का, और each ये जो batch है, इनका जो price है वो है triple nine, तो thousand rupees price है, इसका कोई बहुत जादा नहीं रखा है, तो पूरे साल के लिए अगर आप देखते हो, तो आपको monthly 83 rupees अगर देखो तो daily का कोई 3 rupees के आजपास पढ़ेगा आपको, तो कोई बहुत जादा नहीं है, तो almost free है, ठीक है, almost free है, बिल्कुल free नहीं है, तो almost free है, क्योंकि इतना तो charge हमारा और वी चीजों में लग जाता है, तो इतना worth it है, मतलब ती, अगर मैं अगर कहीं one hour अपना लगा रहा हूं, तो ये केवल मैं आपने time की value ले रहा हूं आपसे, और इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है, ठीक है, बाकी का अगर कोई बच्चा इतना भी afford नहीं कर सकता है, तो आपको already पता है कि class 9th, 10th का हमने पूरा का पूरा syllabus आपको playlist के अंदर मिल जाता है, आप free of post वहाँ भी देख सकते हैं, ठीक है, वहाँ से भी आपके सारे concept clear हो जाते हैं, बहुत सारे बच्चों के comments आते हैं, message आते हैं मेरे पास, कि उन्होंन पर daily मेरे से interact करोगे, live class में, YouTube पर देखोगे, तो वो videos होंगी, वो depend करता है कि आपकी कितनी determination से आप उसको पढ़ रहे हो है, अगर आपके अंदर वो है कि मैं सिर्फ videos से कर सकता हूँ, तो playlist enough है, आपको एक 3 रुपए daily भी खर्च करनी की जरुवत नहीं है, लेकिन अगर आ nominal सा charge है, ठीक है, तो ये आपका toppers batch की बात हो गई, आपका class 6 to 10 के लिए, ठीक है, timing मैंने आपको बता दी, fee मैंने आपको बता दी, और Monday to Saturday classes होती है, तो बस यही है, इससे जादा इसमें कुछ है नहीं बताने के लिए, बाकी का कैसे पढ़ा रहा हूँ है, उसके लिए demo अबर की वीडियोज है, उसमें से कोई भी वीडियो देखकर देख लो कि टीचर कैसा करा रहा है, अगर अच्छा लगता है, तो आप join कर सकते हैं, इसके बाद अगर बात करें, बच्चों, दूसरा, class 10th के बाद के अगर हम बात करें, तो उसके लिए हमारे पास है, एक बेच हैं, जिसको आप join कर सकते हैं, वो जो एक लब बेच हैं, वो काफी लंबा चलने वाला है, क्योंकि उसमें मैं एक ऐसा course बना रहा हूँ, जिसमें पहले तो basic, अभी basic की नीव रखी जा रही है, अगर कोई बच्चा 6 class में है, तो जब वो 11-12 में आएगा, 4-5 साल तो उसको एक ऐसा course मिल रहा होगा, जिसके अंदर, जिसके, करने के बाद कहीं कुछ और करने की ज़रूट ना पड़े, तो ऐसे course बनाने में time लगता है, अभी हमने 11-12 का बिलकुल basic concept के साथ, physics, chemistry, math वहाँ पर upload किया होगा है, और 7 में मैं अब हर साल उसमें और कुछ नकु जेए के questions की practice, need के questions की practice, कुछ नकुछ उसमें add होता ही रहेगा, क्योंकि एक अच्छा course बना कर देना है, ऐसा ही नहीं कि बस केवल एक course बना दिया और काम खतम हो गया, वैसा नहीं करना है, तो इसलिए उसमें time लगेगा, लेकिन अगर आपको चाहिए कि अभी 11-12 जेए need क इसकी तैयारी के लिए basic concept आपके clear करने है, तो definitely आप A Clubby Wedge को आज ही join कर सकते हो, वहां से आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाने वाली है, वो सारे बच्चे जो struggle कर रहे हैं किसी भी coaching center में, कि जब वो coaching में जाते हैं, जेए का question देखते हैं, उनको समझी नहीं आ रहा, च चास बच्चों के बीच में किसी बच्ची बड़ी coaching में जाकर कोई teacher कोई question करा रहा है, उसको समझी नहीं आ रहा है कि चल क्या रहा है वहां पर, तो सिर्फ उसको ये नहीं सोचना है कि ये मेरे से हो नहीं हो रहा है, उसका region क्या है, कि ये जो question है, ये मैं समझ क्यों नहीं क्या चीज़ है तो बिल्कुल बेसिक सी बात है कि एक बड़ा कुश्चन अगर आपके सामने है तो उसको छोटे-छोटे पार्ट में ब्रेक करने की जरूवत है क्योंकि एक ही कुश्चन के अंदर बहुत सारे बेसिक कॉंसेट काम कर रहे हैं तो अगर आपके बेसिक कॉंसेट क्लियर हैं तो आप उन सारे बेसिक कॉंसेट को जोड़ कर एक बड़े कुश्चन को तोड़ कर बना सकते हो उसको बड़े आसानी से एक बड़े कुश्यन को हमें छोटे-छोटे पार्ट में तोड़ कर उसको solve करना होता है तो पहले आप छोटे-छोटे basic concept अपने build-up तो करो फिर उसके बाद ही तो एक बड़े कुश्यन को उन छोटे-छोटे concept में तोड़ पाओगे या आप कुश्यन को पढ़कर देख पाओगे कि अच्छा इसमें तो यह सारे concept काम कर रहे हैं क्योंकि generally class 9-10th level तक जो आपके पास कुश्यन आता है वो एक ही concept पर based होता है लेकिन जब आप 11-12th या J-E-Need का exam देते हो तो मैं particularly competition की बात करूँ तो जब J-E-Need की बात आप करोगे तो वहाँ पर जो कुश्यन आएगा उसमें एक से ज़्यादा concept काम कर रहा है तो जब आप कुश्यन को पढ़कर देखने के बाद यह समझ में आने लगेगा कि इसमें ये और ये concept काम कर रहा है तो फिर आप उसको आसानी से break कर पाओगे तो जिन बच्चों के साथ भी ये problem आ रही है कि वो coaching तो कहीं ले रहे हैं टूसंस भी जा रहे हैं कहीं पर या कोई book है उनके पास J-E की तो कुश्यन को पढ़के समझ ही नहीं आ रहा है कि उसमें चल क्या रहा है करना क्या है आगे तो उसका सिर्फ बच्चो एक ही रीजन है मैं आपको अपने experience से बता रहा हूँ उसका सिर्फ एक ही रीजन है कि आपको उस question के जो basic concept है वो पता नहीं चल रहे हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें इसमें काम करेंगी और वो क्यों नहीं पता चल रहे हैं क्योंकि आप basic पर नध्यान देकर सीधा J.E. का question या need का question उठाकर बैठ जाए हो तो उससे पहले क्या करना चाहिए हो उससे पहले ये करो कि अपने पहले जो छोटी-छोटी सी चीज़े हैं पहले उनको clear कर लो जब आपके पास physics, chemistry, maths के तीनों concept जब basic वाले strong हो जाएंगे फिर उसके बाद आप question की practice करना start करें ना कि ये करना start करें कि day one कहीं पर question कोई एक बड़ा सा लेकर बैठ गए और फिर frustrated हो गए कि आरे ये नहीं हो रा मेरे से पर नहीं हो पाएगा फिर दीरे दीरे आप अपना confidence lose कर रहे हो तो वो सारी चीज़ें ना करो तो जिन बच्चों को भी अपनी basic concept वो बहुत ही clear करना है, crystal clear बनाना है एक लब बैच, class 11th और 12th के लिए आप आज ही join कर सकते हो उसकी fees भी बहुत ही nominal है तीनो subject 2000 रुपीज में आपको मिल जाएंगे और जो कि अगर देखोगे तो डेली का 6 रुपे के आसपास पड़ेगा आपको कोई बहुत जादा नहीं है पूरे साल का fees भी आपको बता रहा हूँ 2000 रुपीज चीक है तो ये मैंने आपको दो बैच बता दी है टॉपर्स बैच और एकलब बैच में डिफरेंस सिर्फ ये है टॉपर्स बैच के अंदर live classes होती है ठीक है एकलब बैच के अंदर क्या होगा एकलब बैच के अंदर recorded videos होंगी जो जो वीडियो में बनाता जाता हूँ टॉपर्स बैच के अंदर live classes होंगी लेकिन टॉपर्स बैच सिर्फ class 6 से class 10 तक के student के लिए अवेलेबल है 11 और 12 जेई नीट का जो बैच है उसके अंदर सिर्फ recorded वीडियो जो अवेलेबल है और study material वहाँ पर आपको मिल जाता है सारे questions वहाँ पर solution के साथ दिये हुए है तो आप उनकी self practice करके अपना अच्छा score कर सकते हो चीक है तो एक लब बैच में कुछ timing बताने की ज़रूरत नहीं क्योंकि वो सारे recorded वीडियो है वन सौर्ट में आपको मिल जाएंगे आप उन वीडियो को कितनी बार भी देख सकते हो वहाँ पर किसी भी तरही कोई limitation नहीं है चाहे आप 11th का बैच जोईन करो या 12th का बैच जोईन करो दोनों ही बैच की validity दो साल की है class 6 to 10 तक का जो बैच आप जोईन करते हो कोई भी बैच जोईन करते हो इस वज़े से उनके maths नहीं आ पा रहे है वो बच्चे जो कुश्चन को देखते हैं जिनको समझ में नहीं आता कुश्चन को पढ़के कि इसमें करना क्या है चाहे वो 6th, 7th, 8th standard का बच्चा क्यों ना हो कुश्चन पेपर को पढ़के कि या कुश्चन को पढ़के समझ नहीं पाता है क्या करना है उन सारे बच्चों के लिए ये बैच हैं जिसमें हम लोग जो मैं में फोकस कर रहा हूँ वो कि बच्चे को easy लगें चीजे ना crystal clear हो जाए concept तो आराम से कुश्चन समझ में आने लगे कुश्चन समझ में आने लगेगा तो उसका solution वो आसानी से कर पाएगा तो ये बैच आप सारे जोइन कर सकते हैं और ये आपको लिंक सारे description में दिये हुए है वहाँ से आप जोइन कर सकते हैं और जो बच्चे live class को जोइन करेंगे उनसे मैं 1st April को मिलूँगा उनकी जो मैंने टाइमिंग बताएंगे हैं उस पर Thank you so much पोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना चुनिये GS Classes को और करे अपने Board and JEE का सपना साकार Download the app now